Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल और आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम सिक्स स्टैंडर्ड के लिए भी कंटिन्यूअस वीडियोस बनाना शुरू कर चुके हैं। एक टाइम टेबल हमने बनाया है, उसके अकॉर्डिंगली रोज सुबह आपको सिक्स स्टैंडर्ड का वीडियोस मिल रहा है मैथ्स एंड साइंस सब्जेक्ट का। अब जैसा कि आप जानते हैं कि यार हमने बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए, तो वो आपको प्लेलिस्ट में देखने मिल जाएंगे, या फिर वीडियो सेक्शन को स्क्रॉल कर लो, या फिर डायरेक्टली सबसे सिंपल यूट्यूब पे सिर्फ सर्च करोगे और हमारे JR tutorial का नाम टाइप करोगे तो आपको हमारे वीडियो ऊपर देखने मिल जाएंगे। टॉप पे हमेशा रैंक करते हैं हमारे वीडियोस, ठीक है? तो जरूर से सर्च करना। तो चलिए आज क्या लेकर आया हूं, एक नया चैप्टर सिक्स स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का, जो कि है Ratio proportion. तो Ratio क्या होता है, proportion क्या होता है, ये आपको पता चलेगा। और साथ ही में आज इसी टॉपिक के बेस पे प्रैक्टिस सेट नंबर 28 हम पूरा सॉल्व करेंगे। तो आज हमारा Lecture 1 है, वैसे एक और लेक्चर होगा Lecture नंबर 2, जिसमें आपका दोनों मिला के चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो आप बस बने रहना हमारे साथ। कुछ भी प्रॉब्लम है, आप छोटे हो लेकिन अगर आप इंस्टाग्राम फॉलो करते हो तो जरूर से मुझे फॉलो कर लेना और हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन करके रख लेना। साथ ही में most important thing, Play Store पर जाके हमारा JR tutorial का ऐप आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है? बहुत अच्छी अच्छी चीजें उसमें आ रही है, धीरे धीरे सब चीज अपलोड हो रहा है, तो आप लोग प्यार देना, ठीक है? वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Ratio and proportion, ये होता क्या है। तो देखो, कभी भी आपने देखा होगा बहुत सारी चीजें आप जब देखोगे तो समझ लो आपके क्लास में, आप एक क्लासरूम में पढ़ते होंगे तो आपके क्लास में कुछ बॉयज भी होंगे, आपके क्लास में कुछ गर्ल्स भी होंगे, करेक्ट है? तो लेट सपोज टोटल 60 बच्चे लोग हैं पूरी क्लास में। पूरी क्लास में कितने बच्चे हैं दोस्तों बताओ कमेंट करके। पूरे क्लास में समझ लो 60 बच्चे हैं, ठीक है? आपके कोई भी जो डिवीजन में आप पढ़ते हो, six standard, A division, B, C, D, E जो भी होगा आपका, उसमें समझ लो 60 पूरे बच्चे हैं और 60 में से 40 बच्चे जो है वो बॉयज है और 20 बच्चे ऐसे हैं जो गर्ल्स है, ठीक है? और आपको कोई आता है बाहर से और आपको बोलेगा कि मुझे बताओ कि कितना Ratio हुआ बॉयज और गर्ल्स का, मतलब बॉयज का गर्ल्स का कितना Ratio हुआ। तो Ratio का मतलब होता है, हिंदी में अगर मैं बोलूं तो उसको बोलते हैं अनुपात। अनुपात का मतलब यह होता है कि कभी भी कोई दो चीज को हम लोग एक दूसरे से कंपेयर करते हैं और वो कंपेयर करने के बाद हम लोग एक दूसरे को उससे डिवाइड करते हैं, यानी एक के नीचे एक लिखते हैं डिवाइड फॉर्म में। जैसे कि यहां पे अगर कोई मुझे बोलता है कि बॉयज का आपको Ratio बताना है गर्ल्स के साथ, ठीक है, तो बॉयज अपॉन गर्ल्स हो जाएगा। तो बॉयज कितने हैं दोस्तों, 40 हैं, गर्ल्स कितने हैं दोस्तों, टोटल 20 है। तो ये हो जाएगा इसका Ratio. तो अगर आप देखोगे तो 40 अपॉन 20 है तो डिवाइड कर सकते हो ना, 0 0 कैंसिल हो गया, 2 1 2 2 2 4, तो आपका आंसर क्या आया, ऊपर 2 आया नीचे 1 आया। तो ये आपका क्या हो गया दोस्तों, ये 2 और नीचे 1 जो आया ये आपका आ गया Ratio, मतलब 2 upon 1 is the ratio of boys and girls. मतलब बॉयज और गर्ल्स का जो Ratio है क्लास में वो 2 बाय 1 है। तो 2 बाय 1 का मतलब क्या है, बॉयज 2 है तो गर्ल्स 1 है, बॉयज 4 होंगे तो गर्ल्स 2 होंगे, बॉयज 6 होंगे तो गर्ल्स 3 होंगे, मतलब हर बार 2 बॉयज बढ़ेंगे तो एक गर्ल्स बढ़ेगी। तो ये उसका क्या हुआ, Ratio हुआ। अब एक और चीज लिखा है इसमें जो कि है Proportion. अब बच्चे ना यहाँ पे बहुत सारे लोग, इवन बड़े बड़े लोग को कंफ्यूजन होता है कि एक Ratio में और एक Proportion में एक्चुअल में फर्क है क्या। तो फर्क यह है दोस्तों कि Ratio जो है वो हमेशा एक दूसरे के नीचे लिखा जाता है, that is 2 upon 1, और जो Proportion होता है वो बस Ratio के फॉर्म में लिखा जाता है, जो हम लोग क्या बोलते हैं उसको, इस टू, किसके फॉर्म में, Is to के फॉर्म में, that is nothing but the proportion. तो ये क्या होता है, जैसे हमारा Ratio का वैल्यू क्या आया टू बाय वन, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे Proportion में टू is to one, इसको क्या बोलेंगे हम लोग टू is to one. और इसको बहुत सारे लोग ऐसा भी पढ़ते हैं टू Ratio वन, लेकिन वो टू Ratio वन नहीं है, ये क्या है टू is to one, मतलब two boys is to one girls, मतलब दो बॉयज है तो एक गर्ल्स है। वैसे ही फोर is to to हो जाएगा, four girls, sorry four boys two girls. वैसे आप दो दो से मल्टीप्लाई करते जाओगे तो इसका Ratio आपका टू बाय वन आया and proportion two is to one आया। अब इसी के बेस पे कई सारे प्रॉब्लम्स हैं हमारे प्रैक्टिस सेट में, ये हम लोग सॉल्व करेंगे फटाफट से, एकदम ध्यान लगा के देखना, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो क्या आप लोग रेडी हो इस चीज के लिए? शुरुआत करें। चलो, तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे किसकी तरफ दोस्तों, हम लोग जाएंगे हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर 28 की तरफ। तो क्या बोल रहा है हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 28, ध्यान से देखना। सबसे पहला क्वेश्चन देखो स्क्रीन के ऊपर आप लोग, जो कि आपको दिख रहा है, in each example below find the proportion of the first number to the second. आपको दो दो नंबर दिए हुए, देखो ये दो नंबर, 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 कई सारे नंबर्स दिए हुए। आपको बस क्या करना है, इनके प्रोपोर्शंस को लिखने हैं। तो सबसे पहले लिखो यहां पे 24, 56 है। अब इसका Ratio क्या करना है, Proportion लिखना है, proportion of the first number to the second number. तो हम लोग कैसे लिखेंगे Proportion, अगर आप ध्यान दोगे थोड़ा भी अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। तो 24 जो नंबर है, पहला नंबर, उसको सेकंड नंबर से क्या करना है, प्रोपोर्शनेट करना है, मतलब 24 को 56 से डिवाइड करना पड़ेगा। मतलब ये दोनों नंबर को एक दूसरे के नीचे लिखो। अब कुछ ऐसा नंबर जो ढूंढो जो इन दोनों को डिवाइड कर सके एक ही साथ, ठीक है। तो ऐसा नंबर देखो 8 के टेबल में 8 3 24 होता है और 8 7 56 होता है, इससे छोटा और कुछ नहीं हो सकता। तो 3 अपॉन सेवन इसको हम लोग लिख सकते हैं 3 Ratio सेवन। तो ये आपका आ गया three is to seven, not ratio, three is to seven, ये आपका आ गया Proportion. ये हो गया पहला एग्जाम्पल, ठीक है। वैसे सेकंड एग्जाम्पल देखो 63 और 49 दिया हुआ है, तो 63, 49 इसको आप कैसे लिखोगे, 63 अपॉन 49। अब देखो कोई ऐसा नंबर, टेबल आपको पता होना चाहिए, 20 तक के टेबल एटलीस्ट याद होने चाहिए। तो आप ऐसा नंबर सोचो जो डायरेक्ट इनको डिवाइड करे, या फिर ना एक और तरीका मैं आपको बताता हूं, ये हमने डायरेक्ट किया, इसको आप एक और तरीके से कर सकते हो। जो नंबर आपके दिमाग में है जो दोनों को डिवाइड कर सकता है उसको ऐसा लिखो। अब मुझे पता है कि सेवन के टेबल में 49 भी आता है, सेवन के टेबल में 63 भी आता है, ठीक है। तो सेवन से डिवाइड करना है तो मैं ऐसा लिख सकता हूं, डिवाइड बाय सेवन ऊपर और नीचे भी डिवाइड बाय सेवन, ठीक है, ऐसा भी लिख सकता हूं। यहां पे मैंने जो डायरेक्ट कट किया ना, रिड्यूस कर दिया, यहां पे आप इस प्रकार भी लिख सकते हो। तो वो आपके ऊपर है, आपको डायरेक्ट करना है तो भी आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, या फिर आप इस प्रकार का स्टेप दिखाओगे तो भी आपको मार्क्स मिलेंगे। तो 63 डिवाइड बाय 7 होता है 9, वैसे ही 49 डिवाइड बाय 7 होता है 7, तो 9 अपॉन 7 आया। अब ये 9 अपॉन 7 और छोटा हो सकता है क्या, किसी के टेबल में दोनों एक साथ आ रहे हैं क्या, नहीं आते हैं, तो ये हमारा Proportion हो जाएगा nine is to seven. This is your final answer, ठीक है। एक और एग्जांपल कराता हूं, बाकी आप लोग के लिए छोड़ूंगा, होमवर्क के तौर पे जरूर से कर लेना, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों, ठीक है। चलो अब थर्ड यहां पे देखो, थर्ड क्या आ रहा है, 52 और 65, ठीक है। अब यहां पे अगर आप देखोगे तो 52 अपॉन 65 में लिखूंगा, फिर हमें कुछ ऐसा नंबर ढूंढना है जो 52 को वो नंबर जिसके टेबल में 52 भी आ जाए और 65 भी आ जाए। तो देखो 2 के टेबल में तो नहीं जाएगा, 3 के टेबल में जाएगा क्या, कोशिश कर लो, 3 के टेबल में भी नहीं जाएगा, 4 के टेबल में 52 जाएगा लेकिन 65 नहीं जाएगा, 5 के टेबल में 65 जाएगा लेकिन 52 नहीं जाएगा। तो ऐसे करते करते जब आओगे तो आपको पता चलेगा कि 13 का जो टेबल है उसमें 13 के टेबल में 52 भी आता है, 13 4 52 और 13 5 65 भी आता है। मतलब डिवाइड बाय क्या करना पड़ेगा आपको 13, तो डिवाइड बाय 13 दोनों कर दो, तो 52 divide by 13 is 4 and 65 divide by 13 is 5, तो 4 अपॉन 5 यानी कि 4 is to 5, ये आपका हो गया Proportion, यही आपको निकालना था, करेक्ट। तो बाकी आपके लिए फोर्थ फिफ्थ एंड सिक्स्थ जो है वो मैं क्या दे रहा हूं, होमवर्क दे रहा हूं, जरूर से इसको सॉल्व कर लेना, बहुत ईजी है, मतलब इससे ज्यादा सिंपल कुछ हो नहीं सकता, करेक्ट है, समझ में आ गया। आगे बढ़ जाए, अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते, चलो क्या है next example, find the ratio of the first quantity to second. Same वही चीज है, फर्स्ट का सेकंड क्वांटिटी से क्या करना है, Ratio निकालना है। चलो क्या बोल रहा है, 25 बीट्स, पहला वाला 25 बीट्स अपॉन 40 बीट्स, सॉल्व कर लो। तो ये 25 अपॉन 40 है, ठीक है। अब मैं ऐसा नंबर ढूंढूंगा जो दोनों के टेबल में आता हो, तो मुझे पता है कि मैं डिवाइड बाय 5 कर सकता हूं, यहां पे डिवाइड बाय 5 करूंगा तो क्या आ जाएगा, ये 5 आ जाएगा, नीचे 8 आ जाएगा, करेक्ट है। 25 divide by 5 5, 40 divide by 5 is 8, तो 5 बाय 8 और छोटा हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, तो आपका आंसर आ जाएगा that is 5 ratio 8। और आप चाहिए तो ये जो लिखा हुआ है बीट्स, ये भी आप लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, तो 5 टू 8 बीट्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट, बहुत इजी है, मतलब ये पूरा का पूरा एक्सरसाइज जो आप देख पा रहे हो ये इतना इजी है, पूरा Practice Set कि आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। दूसरा देखो क्या बोल रहा है, forty rupees upon one twenty rupees, ठीक है। इसको आप डायरेक्टली भी कट कर सकते हो, जीरो जीरो कट करके, लेकिन जो हमारा नॉर्मल तरीका है उससे हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले लिखूंगा मैं 40 अपॉन 120, यहां पे जीरो जीरो कट हो गया, ठीक है। अब 4 दिख रहा है यहाँ पे, अब 4 1 4, 4 3 12 कर सकते हो, 1 बाई 3 डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हो, लेकिन हम हमारे ट्रेडिशनल मेथड से जाएंगे जो कि 4 बाई 12। अब आपको ऐसा नंबर ढूंढना है जो दोनों को डिवाइड कर सके, तो 2 के टेबल में दोनों जाता है, तो मतलब डिवाइड बाय 2, यहां पे भी डिवाइड बाय 2, तो ये हो जाएगा 2 और नीचे हो जाएगा 6, बराबर ना, एक सेकेंड, हाँ बराबर 2 बाई 6। अब यहां पे आप देखो अगेन यहां पे कट हो जाएगा, यहां पे अगेन आपका कट हो सकता है, किससे कट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो मैं एक और शॉर्टकट यहां पे मैं मार सकता था, लेकिन मैं आपको ये चीज समझाने के लिए बता रहा हूं कि आप लोग शॉर्टकट इस्तेमाल कर सकते हो, उसका मार्क्स मिलेगा, लेकिन कैसे। अब देखो यहां पे मैं क्या करूंगा, फिर से अगेन डिवाइड बाय 2 करूंगा, यहां पे भी अगेन डिवाइड बाय 2 करूंगा, तो मेरा आंसर आएगा यहां पे 1 बाई 3। लेकिन यहीं पे आप एक स्टेप कम कर सकते थे। कैसे कम कर सकते थे कि जो यहां पे मैंने जो डिवाइड बाय 2 लिखा, डिवाइड बाय 2 लिखा, अगर मैं डायरेक्ट यहां पे ऐसा नंबर चाहिए ना मुझे जो दोनों के टेबल में आता हो, तो दोनों के टेबल में ना मुझे पता है कि 4 भी आता है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट अगर मैं ऐसा लिखता divide by 4 divide by 4, तो सीधा मेरा आंसर क्या आ जाता दोस्तों, सीधा यहाँ पे मेरा आंसर क्या आ जाता, 4 डिवाइड बाय 4 1 और 12 डिवाइड बाय 4 is 3, तो 1 बाय 3 यानी 1 is to 3 मेरा डायरेक्ट आ जाता, मुझे इतना लंबा चौड़ा करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। तीसरा 15 मिनट्स अपॉन 1 our, ठीक है, 15 मिनट्स अपॉन 1 our, तो 15 मिनट है और एक घंटा है, तो इसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। क्या सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, पंद्रह मिनट है, लिख दिया मैंने पंद्रह मिनट, ठीक है, लेकिन नीचे एक घंटा है, तो आपको पता है ना ये दोनों के यूनिट सेम होने चाहिए। जैसे ये दोनों बीट्स थे, ठीक है, ये दोनों रुपीज में थे, लेकिन वो मिनट्स और घंटे में, तो दोनों के यूनिट अलग अलग है, तो सेम करो। तो ये पंद्रह मिनट है, तो ये एक घंटे को मैं मिनट में बना सकता हूँ, एक घंटे मतलब साठ मिनट होते हैं, तो लिख दो आप साठ मिनट। अब दोनों के दोनों मिनट मिनट हो गए, तो आप ऐसा लिख सकते हो अभी फिफ्टीन बाय सिक्सटी लिख सकते हो, फिफ्टीन बाय सिक्सटी। अब मुझे पता है कि ऐसा नंबर जो दोनों को इजीली डिवाइड कर सके, तो ऐसा नंबर ढूंढो। फिफ्टीन के टेबल में फिफ्टीन भी आता है, फिफ्टीन के टेबल में सिक्सटी भी आता है, तो डायरेक्ट पंद्रह से डिवाइड हो जाएगा, डायरेक्ट पंद्रह से डिवाइड हो जाएगा। फिफ्टीन वन फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन फोर सिक्सटी, यानी कि वन बाय फोर, यानी कि वन is to four, ये आपका आ गया फाइनल आंसर। करेक्ट है, कितना इजी था। तो सबसे पहले कभी भी दोनों का यूनिट देखना, ये मिनट में था ये आवर था, अगर मिनट अलग अलग है तो उसको सेम बनाओ, ठीक है। नेक्स्ट यहां पे आप देखो थर्टी लीटर से ट्वेंटी फोर लीटर है, तो दोनों लीटर है तो थर्टी बाय ट्वेंटी फोर हो जाएंगे। सिक्स के टेबल में सिक्स फाइव थर्टी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, मतलब फाइव टू फोर आ गया आपका आंसर, ठीक है। कौन सा, ये फोर्थ वन आ गया। फिफ्थ वन देखो यहाँ पे 99 केजी है, चार चार हजार नहीं फोर्टी फोर थाउजेंड ग्राम है। ये देखो ये मजा आएगा करने में, 99 केजी है, नीचे है आपका four four zero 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 gram, तो ये दोनों अलग अलग यूनिट है। तो सबसे पहले आपको पता है एक केजी का मतलब क्या होता है, वन थाउजेंड ग्राम, तो यहाँ पे 99 केजी है तो 99,000 ग्राम हो जाएगा ये, तो ये हो गया ग्राम, और नीचे आपका ऑलरेडी 44,000 ग्राम दिया हुआ ही था। अब दोनों के दोनों ग्राम ग्राम हो गए, यहाँ पे तीन जीरो है, यहाँ पे तीन जीरो कट हो गया, क्या बच रहा है 99 अपॉन फोर्टी फोर बच रहा है। अब आप देखोगे तो ये 11 के टेबल में जाएगा, ये भी 11 के टेबल में जाएगा, तो 11 नाइन जा 99, 11 फोर जा 44, यानी कि 9 अपॉन फोर, नाइन is to four आपका आंसर आ गया। करेक्ट है, कितना सिंपल था जो कि आप देख पा रहे हो, बहुत इजी तरीके से हम लोग सॉल्व कर पा रहे हैं, ठीक है। अब अगला जो है लीटर और मिलीलीटर, सेम वही होता है, एक मिलीलीटर में एक हजार मिलीलीटर होता है, तो ये आप लोग सॉल्व कर देना सिक्स वाला, जरूर से मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, बहुत ईजी है, ठीक है। क्लियर, समझ में आ रहा है? इतना इजी एग्जांपल हो सकता है कि देखो अगर ये प्रैक्टिस सेट एग्जाम में आया, मतलब इसके क्वेश्चंस एग्जाम में आए, तो आप कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, कमेंट करके बताना। इतना इजी तरीके से हम आपको सॉल्व करके दिखा रहे हैं। चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। क्या बोल रहा है, Reema has 24 notebook and 18 books, find the ratio of notebook to book. तो रीमा के पास 24 क्या है, नोटबुक है, ठीक है, और 18 बुक्स है, तो उसका रेशियो मतलब अपॉन 18 बुक्स, ठीक है, 24 नोटबुक्स अपॉन 18 बुक्स, तो मतलब ये हमारा रेशियो क्या बनेगा 24 अपॉन 18। अब देखो कौन सा नंबर है जो दोनों के टेबल में जाएगा मैक्स टू मैक्स में, तो 6 के टेबल में जाएगा, डिवाइड बाय 6 करो, डिवाइड बाय 6 करो, तो 6 फोर जा होता है 24, सॉरी 6 फोर जा 24 अपॉन 6 थ्री जा 18, बराबर। तो ये 4 बाय 3 आ गया, मतलब मेरा रेशियो आ गया 4 is to three, मतलब जो मेरा नोटबुक का और बुक का जो रेशियो है वो है 4 बाई 3, यानी 4 is to three. कितना आसानी से आ गया, चुटकी बजाते हैं, मतलब 10-15 सेकंड में आपका आंसर निकल रहा है। करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, चलो क्या बोल रहा है, 30 cricket players and 20 kho kho players are training on a field, what is the ratio of cricket players to the total number of player. तो मुझे एक बात बताओ, 30 कितने हैं क्रिकेट प्लेयर है, क्रिकेट प्लेयर 30 है, खो खो प्लेयर कितने हैं, 20 है, ठीक है, 20 क्या है, खो खो प्लेयर। टोटल प्लेयर कितने हो जाएंगे फील्ड पे, टोटल प्लेयर कितने हो जाएंगे मुझे बताओ। Total player is equal to 30 cricket के और 20 खो खो के, मतलब टोटल प्लेयर कितने हैं, 50 प्लेयर है, 50 प्लेयर कितने हैं टोटल है। मुझे ये पूछा है कि आपको बताना है ratio of cricket player to the total player, मतलब क्रिकेट प्लेयर के, क्रिकेट प्लेयर का रेशियो, मतलब डिवाइड में क्या आएगा, खो खो नहीं आएगा, टोटल आएगा, क्योंकि क्वेश्चन में वैसा दिया हुआ है। तो cricket player upon total player, तो क्रिकेट प्लेयर है टोटल कितने हैं, क्रिकेट प्लेयर कितने हैं, 30 है, और टोटल प्लेयर कितने हैं, 50 है, मतलब 30 बाई 50, ठीक है। तो 0 0 डायरेक्ट कट हो गया, यहाँ पे कितना बचा 3 बाई 5, और छोटा नहीं हो सकता, मतलब मेरा रेशियो आ गया 3 ratio 5। This is your answer. अब बताओ कितना इजी था, कितना इजी था, है कि नहीं? तो इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, आप बिल्कुल आराम से इसको सॉल्व करके दिखा सकते हो। समझ में आ गया दोस्तों? अब आगे बढ़ जाए एक आखिरी सवाल के ऊपर। चलो क्या है वो आखिरी सवाल, देखो Snehal has a red ribbon that is 80 centimetre long, उसका 80 सेंटीमीटर लंबा क्या है, लॉन्ग रिबन है, ठीक है, एंड ए ब्लू रिबन, ठीक है, Snehal red ribbon that is 80 centimetre long and blue ribbon 2.2 metre long, मतलब ब्लू रिबन है जो कि ये 2.20 मीटर दिया हुआ है, not centimetre long, ठीक है। ये कौन सा है, ये वाला आपका रेड वाला है और ये वाला कितना है, ब्लू वाला है, ठीक है। हमें क्वेश्चन पूछा है what is the ratio of length of red ribbon to blue ribbon. तो सबसे पहले रेड वाला रिबन और रेशियो उसका निकालना है ब्लू रिबन के साथ, ठीक है। तो रेड वाला रिबन कितना है, 80 सेंटीमीटर, और ब्लू वाला रिबन है 2.20 मीटर। तो सबसे पहले सेम सेम यूनिट करना पड़ेगा। तो आप देखोगे तो ये 80 सेंटीमीटर है लेकिन नीचे 2.20 मीटर है, तो इसको सेंटीमीटर में बनाने के लिए मुझे 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। तो ऊपर का 80 सेंटीमीटर वैसे का वैसे ही, लेकिन नीचे 2.20 जो है मल्टीप्लाई बाय 100 हो जाएगा और ये क्या कन्वर्ट हो जाएगा, सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या आएगा, ये 80 सेंटीमीटर वैसे ही था, नीचे आपका आ गया 2.20 मल्टीप्लाई बाय 100 मतलब 220 सेंटीमीटर। अब दोनों सेंटीमीटर हो गया, अब ये सॉल्व हो सकता है कैसे, ऊपर 80 है नीचे 220 है, ये 0 0 गेट्स कैंसिल, तो क्या बच रहा है 8 अपॉन बाईस। अब ऐसा नंबर ढूंढो जो दोनों को डिवाइड कर सके, तो किसके टेबल में जाएगा, 2 के टेबल में जाएगा, ठीक है। और कोई टेबल है क्या जिसमें जाएगा, नहीं, तो 2 से डिवाइड हो जाएगा, तो 2 4 8 होता है और नीचे 2 11 है, तो 4 बाई 11 यानी कि 4 ratio 11 is your correct answer. Correct है, आ गया तो चुटकी बजाते ये भी आ गया। तो ये हो गया हमारे टोटल 5 क्वेश्चन जो हमारे प्रैक्टिस सेट में थे। एक और क्वेश्चन है लेकिन वो आप लोग के लिए मैं छोड़ रहा हूं, जरूर से होमवर्क के तौर पे इसको सॉल्व कर लेना। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है, यानी पहला जो प्रैक्टिस सेट नंबर 28 था हमने बिल्कुल सॉल्व कर लिया। अब बस एक और लेक्चर लगेगा जिसमें प्रैक्टिस सेट 29 सॉल्व हो जाएगा और आपके ये जो चैप्टर है जिसका नाम है Ratio and proportion, ये हो जाएगा टोटली कंप्लीट। तो आप लोग बस अच्छी तरीके से वीडियोस देखते रहो और अच्छी तरीके से कॉन्सेप्चुअल नॉलेज क्लियर करते रहो और अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो और अच्छी तरीके से एग्जाम में मार्क्स भी लाते रहो, ठीक है। चलो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.